हाय गाइस, तो आज इस वीडियो में हम लोग ये प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं pairs of non coinciding points. तो चलिए पहले समझते हैं कि इस प्रॉब्लम में करना क्या है। तो इस प्रॉब्लम में ना हमको दो एरे दिया हुआ है, एक्स एरे करके एक है और एक वाई एरे करके है, ठीक है। एक्स एरे क्या बताता है और वाई एरे क्या बताता है, ये एक्स कोऑर्डिनेट्स बताता है पॉइंट्स के और ये वाई कोऑर्डिनेट्स बताता है पॉइंट्स के, ठीक है। तो एक्स कोऑर्डिनेट्स और वाई कोऑर्डिनेट्स, तो एक्स कोऑर्डिनेट का मतलब एक्स एरे का एक इंडेक्स और वाई एरे का एक इंडेक्स, ये दोनों मिलकर एक पॉइंट को कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। क्या मतलब कि अगर समझ लेते हैं एक्स वाले में यहाँ पर थ्री प्रेजेंट है और वाई वाले में पहले इंडेक्स पर टू प्रेजेंट है, तो इसका मतलब क्या है कि हमारे पास एक पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट थ्री कॉमा टू है, ठीक है। सिमिलरली ऐसे ही अगर हमारे पास एक्स कोऑर्डिनेट में अगला पॉइंट मान लेते हैं यहाँ पर फोर है, अगला पॉइंट फाइव है, तो इसका मतलब क्या है कि हमारे पास एक और पॉइंट है जिसका कोऑर्डिनेट फोर कॉमा फाइव है, ठीक है। तो एक्स कोऑर्डिनेट का लेंथ एन है, वाई कोऑर्डिनेट का भी लेंथ एन है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमारे पास एन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स दे के रखे हुए हैं, ठीक है, एन पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स दे के रखे हैं। अब हमको क्या बोला है कि हमको ऐसे दो पॉइंट मतलब पेयर्स फाइंड करने हैं, मतलब ये एन पॉइंट्स हैं उनमें कितने ऐसे पेयर्स हैं जो दो कंडीशंस को सेटिस्फाई करते हैं, वो हमको फाइंड करने के लिए बोला है। कौन से दो कंडीशन? पहला कंडीशन ये है कि मतलब ये ये जो भी दो पॉइंट्स हम लोग सिलेक्ट करेंगे उनका हैमिंग डिस्टेंस और यूक्लिडियन डिस्टेंस सेम होना चाहिए, मतलब उसका हैमिंग डिस्टेंस सेम होना चाहिए और दूसरा यूक्लिडियन डिस्टेंस सेम होना चाहिए। इसका क्या मतलब है कि लेट सपोज कि हमारे पास एक पॉइंट आया एक्स वन वाई वन, ठीक है, अगला पॉइंट क्या आया एक्स टू वाई टू, इन दोनों का मैंने हैमिंग डिस्टेंस कैलकुलेट किया तो हैमिंग डिस्टेंस का वैल्यू समझ लेते हैं कुछ आया, हैमिंग डिस्टेंस का वैल्यू के आया, ठीक है। तो जब मैं इनका यूक्लिडियन डिस्टेंस निकालूंगा तो यूक्लिडियन डिस्टेंस का भी वैल्यू के आना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे कितने पॉइंट्स हैं हमको वो कैलकुलेट करके बताना है, ठीक है। लेकिन हमको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है कि हमको कोई दो ऐसे points A comma A points या बी कॉमा बी पॉइंट्स, ऐसे पॉइंट्स को चूज़ नहीं करना है। मतलब हो सकता है कि इस एरे में कहीं पे वन कॉमा टू एक पॉइंट प्रेजेंट हो, बाद में थ्री कॉमा फोर प्रेजेंट हो, बाद में बहुत देर बाद एक बार वापस से वन टू आ गया, तो ये वन टू वन टू क्या हो जाएगा, ए कॉमा ए टाइप का पॉइंट हो जाएगा, तो इसको कंसीडर नहीं करना है हमको, ठीक है। ये एक बात। दूसरी बात क्या कि अगर मान लेते हैं कि ए कॉमा बी ऐसे मतलब सॉरी एक पॉइंट है, एक पॉइंट है हमारे पास X one comma Y one coordinate है इसका, एक पॉइंट है X two comma Y two coordinate है इसका, इसका नाम मैं ए दे देता हूँ, इसका नाम बी दे देता हूँ, ठीक है। तो मान लेते हैं ए कॉमा बी जो है ये पॉइंट जो है ये दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो ठीक है, हम लोग बहुत अच्छा एक आंसर में ऐड कर लेंगे हम लोग। लेकिन अगर ए कॉमा बी सेटिस्फाई कर रहा है तो बी कॉमा ए भी तो सेटिस्फाई करेगा ना इसको, ए कॉमा बी और बी कॉमा ए तो सेम ही है, तो हाँ ये भी सेटिस्फाई करेगा। तो हमको इन दोनों के नाम का वन वन ऐड नहीं करना है, ये दोनों सेम ही है, तो A comma B B comma A same ही है, तो ए कॉमा बी और बी कॉमा ए दोनों को ऐड नहीं करना है, किसी एक को चूज़ करना है, या तो ए कॉमा बी चुनो या बी कॉमा ए चूज़ करो, दोनों को नहीं चुनना है, ठीक है। तो ये भी एक बात का ध्यान रखना है हमको, इन दो चीज़ों का ध्यान रख के फिर हमको बस ये पॉइंट्स कैलकुलेट कर देने हैं, ठीक है। अब इसमें हैमिंग डिस्टेंस और यूक्लिडियन डिस्टेंस क्या होता है वो डाउट हो सकता है कुछ लोगों को, ऐसे होना तो नहीं चाहिए, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा सा इसमें कोई बड़ी बात नहीं, बस थोड़ा सा देख लेते हैं। अगर हमारे पास एक point X one Y one है, एक point x two y two है तो इन दोनों के बीच का यूक्लिडियन डिस्टेंस क्या होता है? यूक्लिडियन डिस्टेंस क्या होता है? X two minus of x one का square plus y two minus of y one का स्क्वायर का अंडर रूट ले लो, ये होता है यूक्लिडियन डिस्टेंस। हेमिंग डिस्टेंस क्या होता है? X two minus of x one का mod plus y two minus of y one का मॉड, ये हेमिंग डिस्टेंस होता है, ठीक है। ये यूक्लिडियन डिस्टेंस और हेमिंग डिस्टेंस के लिए था। अब देखते हैं कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा हमको पहले मैथमेटिक्स का आइडिया चाहिए, वो ले लेते हैं, उसके बाद देखते हैं कि इसको कोड में कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, मतलब कैसे बता पाएंगे हम लोग कोऑर्डिनेट्स देखकर कि कौन से दो पॉइंट्स होंगे जो ये चीज़ को सेटिस्फाई करेंगे। तो हमको क्या चाहिए कि हेमिंग डिस्टेंस और यूक्लिडियन डिस्टेंस सेम होना चाहिए, ठीक है। Hamming distance should be Euclidean distance के बराबर होना चाहिए। तो हेमिंग डिस्टेंस क्या होता है? हेमिंग डिस्टेंस होता है x two minus of x one plus of y two minus of y one, ठीक है। ये किसका इक्वल होना चाहिए? यूक्लिडियन डिस्टेंस के। और यूक्लिडियन डिस्टेंस क्या होता है अपना? X two minus of x one का square plus y two minus of y one का स्क्वायर, और ये अंडर रूट के अंदर रहेगा, ठीक है। इसको स्क्वायर कर देते हैं हम लोग दोनों तरफ इक्वेशन को स्क्वायर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा mod of x two minus x one का square plus y two minus y one के मॉड का square plus twice of x two minus of x one का mod into y two minus of y one का mod equal to right hand side में अंडर रूट है, इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, सिंपली अंडर रूट हट जाएगा, तो x two minus of x one का square plus y two minus of y one का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब एक चीज़ का ध्यान रखते हैं कि ये प्रॉपर्टी है कि मॉड ऑफ ए का स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर के बराबर ही होता है। तो हम लोग क्या यूज, ये x two minus x one square क्या है, x two minus of x one square के बराबर लिख सकते हैं मॉड में। मॉड में y two minus y one square को क्या लिख सकते हैं, y two minus y one square plus ये तो सेम रहेगा x two minus x one का mod into y two minus of y one का मॉड, ठीक है, इक्वल्स टू इधर राइट हैंड साइड में x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर, ठीक है। अब ध्यान से देखें तो क्या हो रहा है, x two minus x one square y two minus y one square इधर भी है इधर भी है, ये दोनों टर्म्स तो सेम है दोनों तरफ, तो क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी सिंपली, ठीक है। ये दोनों कैंसिल हो जाएगी, तो हम लोग बचेंगे किसके साथ, twice of x two minus of x one into mod of y two minus y one equals to zero. ये टू भी इधर चला जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा, तो बचेंगे किसके साथ हम लोग, x two minus of x one का mod into y two minus of y one का मॉड इक्वल्स टू जीरो, इसके साथ हम लोग बचेंगे। अब इसको मैं क्या बोल सकता हूँ कि ये ए है, ये क्या है, बी है, ठीक है। ये a into b equals to zero के लिए क्या कंडीशन होता है, या तो ए ज़ीरो हो जाए, सेकंड कंडीशन क्या है, या तो बी ज़ीरो हो जाए, या तो ए भी ज़ीरो हो जाए और बी भी ज़ीरो हो जाए, तो भी प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो अब अगर यही बात है तो इसको लिख कर देखते हैं क्या क्या आएगा। पहला कंडीशन अगर ए ज़ीरो हो जाए तो क्या है, एक्स टू अगर एक्स वन के बराबर हो जाए, कोई दो पॉइंट है एक्स वन वाई वन और टू वाई टू, अगर इन दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट सेम हो जाए तो क्या हुआ, इसका मतलब ये सेम यूक्लिडियन डिस्टेंस और सेम वो हेमिंग क्या बोल रहा हूँ इसको मैं, मैनहट्टन डिस्टेंस, वो दोनों सेम देंगे ये, ठीक है। और दूसरा पॉइंट क्या है हमारे पास कि ये वाला।
बी ज़ीरो हो जाए, यानी y two minus y one zero हो जाए, यानी y two equals to y one. अगर कोई दो पॉइंट है हमारे पास एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू, अगर y one equals to y two हो जाए तो इसका मतलब क्या है, ये दोनों भी सेम देंगे अपना ये मैनहट्टन डिस्टेंस और यूक्लिडियन डिस्टेंस, ठीक है। तीसरा पॉइंट क्या आता है, तीसरा पॉइंट ये आता है कि ए भी ज़ीरो हो जाए बी भी ज़ीरो हो जाए, यानी x two equals to x one हो जाए and y two equals to y one हो जाए, ठीक है, ये वाला केस। लेकिन ये वाला जो थर्ड केस है ना, ये हमको कंसीडर नहीं करना है, ये वाले को हम लोग डिस्कार्ड करेंगे। क्यों? अगर कोई पॉइंट है x one x x one और वाई वन, ठीक है, एक पॉइंट है एक्स वन वाई वन, दूसरा पॉइंट है y x two y two, x two y two, x one x two के बराबर हो जाएगा, वाई वन वाई टू के बराबर हो जाएगा, तो ये तो ए कॉमा ए टाइप का पॉइंट हो जाएगा ना, ये भी पूरा सेम, ये भी पूरा सेम, तो a comma a b comma b इस टाइप का पॉइंट हो जाएगा। और इस टाइप के पॉइंट को हमको कंसीडर नहीं करना था, इसके लिए ये वाला केस डिस्कार्ड करेंगे, ये थर्ड वाला केस को हम लोग नहीं लेंगे, हम लोग पहले दोनों पॉइंट से जितने निकलेंगे वो लेंगे, ठीक है। तो ये था इसका मैथमेटिकल हमको क्या चाहिए, मतलब अगर हमको कोई भी दो पॉइंट्स को बताना है, हम कोऑर्डिनेट्स देख के बता सकते हैं कि कोई भी एक कोऑर्डिनेट सेम हो गया तो वो दोनों का सेम मैनहट्टन डिस्टेंस और यूक्लिडियन डिस्टेंस आएगा। तो ये मैथमेटिकल आइडिया हमको चाहिए था तो वो हमको मिल गया, ठीक है। अब हम लोग करेंगे कैसे इसको सॉल्व, तो देख लेते हैं। उसके लिए क्या होगा कि मान लेते हैं हमारे पास ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स होंगे, x one y one points है हमारे पास, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट है एक्स टू वाई टू, फिर एक्स थ्री वाई थ्री एक पॉइंट है, एक्स फोर वाई फोर एक पॉइंट है, ठीक है। ऐसे बहुत सारा पॉइंट है हमारे पास। हम लोग को क्या करेंगे, हम लोग को कुछ फ्रीक्वेंसी मैप बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए एक फ्रीक्वेंसी मैप इधर मैं बना रहा हूँ, तीन फ्रीक्वेंसी मैप की ज़रूरत है। पहला, दूसरा फ्रीक्वेंसी मैप, ठीक है, ये दूसरा फ्रीक्वेंसी मैप है, और एक और फ्रीक्वेंसी मैप, ये तीसरा वाला, तीन फ्रीक्वेंसी मैप, ठीक है। स्टोर क्या क्या करेंगे, ये पहला वाला फ्रीक्वेंसी मैप क्या करेगा, एक्स कोऑर्डिनेट्स को फ्रीक्वेंसी को स्टोर करेगा, ये वाई कोऑर्डिनेट्स की फ्रीक्वेंसी को स्टोर करेगा, और ये एक्स वाई कोऑर्डिनेट्स की फ्रीक्वेंसी को स्टोर करेगा। इसका मतलब क्या है कि मैं अगर किसी point x one comma y one पर आया, मान लेता हूँ कि ये पॉइंट है थ्री कॉमा फोर, ठीक है। तो हमारे पास जो कंडीशंस थी वो क्या थी, जो हम लोग यहाँ से निकाल के लाए थे कि एक्स टू एक्स वन के बराबर हो जाए या y two y two y one के बराबर हो जाए, ऐसा कुछ चाहिए था तो सेम पॉइंट होगा। तो मैं क्या बोलूँगा, मान लेते हैं इससे पहले भी बहुत सारे पॉइंट्स थे हमारे पास, यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे एक पॉइंट, यहाँ पे एक पॉइंट। तो x one comma y one क्या बोलेगा, इसको एक्स वाले कोऑर्डिनेट के फ्रीक्वेंसी मैप में क्या बोलेगा कि मेरे से पहले कितने ऐसे पॉइंट्स हैं जिनका एक्स कोऑर्डिनेट थ्री था, वो बताओ। तो मैं थ्री के आगे स्टोर रहेगा, कितने ऐसे पॉइंट्स थे जिनका एक्स कोऑर्डिनेट थ्री था। जैसे कि मान लेते हैं कि यहाँ पर एक पॉइंट था थ्री कॉमा एट करके पॉइंट था, और यहाँ पे एक पॉइंट था थ्री कॉमा सेवन करके पॉइंट था, ठीक है। तो अब थ्री कॉमा एट और ये three comma four pair up हो सकते हैं, थ्री कॉमा सेवन और three comma four pair up हो सकते हैं। क्यों? इन दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट्स क्या है, सेम है इन दोनों पॉइंट्स में, तो इन दोनों का मैनहट्टन डिस्टेंस और यूक्लिडियन डिस्टेंस क्या आएगा, सेम आएगा। तो ये दोनों एक वैलिड पेयर हैं। तो हम लोगों ने क्या देखा कि हम ये थ्री नया जो पॉइंट आया उसने क्या बोला कि अपना एक्स कोऑर्डिनेट निकाला, देखा एक्स फ्रीक्वेंसी मैप में गया, देखा कि कितने ऐसे पॉइंट्स मेरे से पहले आ चुके हैं जिनका सेम एक्स कोऑर्डिनेट है मेरी तरह। उसने देखा दो पॉइंट, उसने क्या देखा कि यहाँ पर दो स्टोर है। तो हमारे पास एक वेरिएबल आंसर करके भी होगा, आंसर के अंदर हम लोग क्या ऐड कर लेंगे, एक्स आंसर मतलब टू ऐड कर लेंगे कि हमको एक्स से दो मिल गए ऐसे एक्स कोऑर्डिनेट की मैपिंग से दो पॉइंट हमको ऐसे मिल गए, ठीक है? तो वो हमको मिल जाएगा, ठीक है? ये एक बात। दूसरी बात, अब फिर इसके बाद क्या करेगा? यही पॉइंट ये वाला पॉइंट जो है x one comma y one इसने एक्स से मैपिंग बना लिया। अब ये सेम पॉइंट वाई वाले मैप में जाएगा वाई कोऑर्डिनेट वाई वाला जो फ्रीक्वेंसी मैप में उसमें जाएगा। और पूछेगा कि मेरे से पहले कितने ऐसे पॉइंट्स हैं जिनका मेरे जैसा ही वाई कोऑर्डिनेट है? क्यों? एक हम अगर वाई कोऑर्डिनेट भी सेम हो गया तो क्या सेम मैनहट्टन डिस्टेंस मिलेगा ना? तो वही करना है तो वाई कोऑर्डिनेट चेक करेगा। तो मान लेते हैं कि यहाँ पर और पहले और भी कुछ पॉइंट्स थे यहाँ पर। आ, ऐसा करके मैं बना लेता हूँ एक पॉइंट था ऐसा टू कॉमा फोर करके था एक पॉइंट एक कॉमा फाइव कॉमा फोर करके था और एक सेवन कॉमा फोर करके तीन पॉइंट पहले था। तो यहाँ पर क्या फोर के सामने क्या स्टोर होगा? फोर के सामने स्टोर होगा थ्री। पहले ऐसे तीन पॉइंट्स आ चुके हैं। तो अब क्या होगा? ये जो थ्री कॉमा फोर पॉइंट है ये टू कॉमा फोर और थ्री कॉमा फोर एक पेयर बना लेंगे, ये फाइव कॉमा फोर और ये थ्री कॉमा फोर एक पेयर बना लेंगे और ये सेवन कॉमा फोर और ये थ्री कॉमा फोर भी एक पेयर बना लेगा। क्यों? हमने क्या देखा कि वाई कोऑर्डिनेट सेम होना चाहिए, इन पॉइंट्स का वाई कोऑर्डिनेट सेम है तो ये सेम यूक्लिडियन डिस्टेंस और मैनहट्टन डिस्टेंस देंगे। तो हमारे आंसर में क्या हो जाएगा? थ्री ऐड हो जाएगा। क्यों? इन तीनों पेयर्स की मदद से। तो ये वाई कोऑर्डिनेट, तो हम लोग क्या चेक कर रहे हैं कि एक एक करके पॉइंट में जा रहे हैं। पहले एक्स कोऑर्डिनेट निकाला, इसका x coordinate x frequency map में देखा कि ये कितना, इस एक्स कोऑर्डिनेट वाले कितने पॉइंट्स पहले आ चुके हैं, तो देख लिया जितने हैं उतने ऐड कर लिया। सेम फिर वाई कोऑर्डिनेट वाले देखे कितने इस वाई कोऑर्डिनेट वाले पहले कितने आ चुके हैं, जितने हैं उन सब के साथ मैं पेयर अप कर सकता हूँ, तो वो सब मेरा आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अब ये वाला मैप जो आखिरी मैप है एक्स वाई मैप, ये क्यों रखा है? ये मैंने रखा है डुप्लीकेट्स मतलब वो वाला केस हटाने के लिए। मैंने क्या बोला था कि ए ए वाले ऐसे पॉइंट्स हमको नहीं चाहिए, ठीक है। मान लेते हैं कि पहले एक बार थ्री कॉमा फोर करके भी एक पॉइंट पहले से स्टोर, एक थ्री कॉमा फोर करके भी एक पॉइंट पहले से था, ठीक है। तो ये एक्स कोऑर्डिनेट में जो है ये थ्री की फ्रीक्वेंसी अभी तो दो ही है, लेकिन अगर थ्री कॉमा फोर करके एक पॉइंट होता तो ये थ्री की वजह से यहाँ पर ये फ्रीक्वेंसी क्या होती, दो नहीं होती, यहाँ पर तीन होती, ठीक है। सिमिलरली वाई वाले के अंदर फोर की तो अभी तीन ही थी, लेकिन अगर थ्री कॉमा फोर करके एक पॉइंट होता तो यहाँ पर क्या होता, ये फोर हो जाता, यहाँ पर भी फोर स्टोर होता, ठीक है। तो अब जो ये पेयरिंग जब हुई तो ये एक्स कॉमा वाई वाला पॉइंट क्या देख रहा है, थ्री कॉमा फोर वाले ने क्या पूछा, थ्री वाले कितने पॉइंट्स है, उसने देखा यहाँ पर थ्री पॉइंट है, तो उसने पेयर किस किस के साथ कर लिया, ये थ्री कॉमा एट के साथ कर लिया, थ्री कॉमा सेवन के साथ कर लिया और थ्री कॉमा फोर वाले के साथ भी इसने पेयर कर लिया। और ये कैसी पेयरिंग हो गई, ए ए टाइप की पेयरिंग हो गई, ठीक है। अब देखते हैं, अब इसने वाई कोऑर्डिनेट्स पे देखा, फोर वाले क्या बोला, कितने पॉइंट्स हैं, बोला चार पॉइंट्स हैं फोर वाले। तो उसने इन तीनों के साथ तो पेयरिंग की, लेकिन ये थ्री कॉमा फोर वाले के साथ भी पेयरिंग कर दिया थ्री कॉमा फोर ने, ये भी वापस से कैसा आ गया, ए ए टाइप का आंसर आ गया, दो बार ए ए आ गया। हमको क्या चाहिए था कि ए ए वाले चीज़ों को नहीं लेना था, लेकिन हमने दो बार काउंट कर लिया।
ठीक है। तो अब हम लोग क्या देखेंगे कि यहाँ पर क्या स्टोर करेंगे कि इस पर्टिकुलर कोऑर्डिनेट वाले कितने हैं। यहाँ पे एक्स वाई दोनों एक साथ स्टोर रहेंगे, तो यानी थ्री कॉमा फोर ये वाले पॉइंट्स कितने आ चुके हैं पहले। तो हमने क्या देखा, इस पॉइंट का पहले एक आ चुका है। तो मैंने क्या बोलूँगा कि जितनी बार भी आ चुके हैं ना उसका दो माइनस कर दो, यानी मेरे आंसर में मैंने टू प्लस थ्री किया है। मैं क्या बोल रहा हूँ कि ये थ्री कॉमा फोर एग्जैक्ट है क्या पहले, तो इसने देखा कि थ्री कॉमा फोर एग्जैक्ट पहले है, तो मतलब मैंने गलती की हुई है, मैंने ए टाइप का पेयर बना लिया है। मैंने कितना बना लिया, दिख रहा है दो, तो मेरे को आंसर से कितना माइनस करना है दो। तो मैंने क्या देखा यहाँ पर कितनी फ्रीक्वेंसी कितनी बार आ चुके हैं ए कॉमा ए, पहले तो मैंने बोला एक बार आ चुके हैं। तो मैं क्या बोल रहा हूँ आंसर में यहाँ पर जो भी वैल्यू है ना उसका ट्वाइस माइनस करो, वन इंटू टू। हमको माइनस करना भी कितना चाहिए था, यहाँ पे क्या दिख रहा है कि एक बार यहाँ पर पेयर अप कर लिया गलती से और एक बार यहाँ पर पेयर अप कर लिया, ये दोनों को माइनस करना था। अब माइनस भी क्या हो रहा है, वन इंटू टू, क्यों, एक बार एक्स कोऑर्डिनेट ने उसको ऐड कर दिया, एक बार वाई कोऑर्डिनेट ने उसको ऐड कर लिया, तो वन इंटू टू मतलब दो बार उसको सब्सट्रैक्ट कर देंगे तो कैंसिल हो जाएगा इफेक्ट। तो इसके लिए अगर सेम पॉइंट है तो माइनस वन इंटू टू हम लोग उसको कर देंगे, तो फाइनली हमारा आंसर सही हो जाएगा। और हमारा आंसर माइनस करने के बाद कितना थ्री बचेगा, तो क्यों वन इंटू टू ही टू होता है और थ्री टोटल थ्री पॉइंट्स भी होंगे अगर हम लोग ध्यान से देखें तो। Two plus three five, five minus two, दोनों पॉइंट्स की मदद से, हाँ मतलब आंसर तो उतना ही आएगा। अगर कंट्रोल जेड करके बैक चलें, ये किसके के साथ पेयर अप कर सकता है, थ्री इन दोनों के साथ पेयर अप कर सकता है और वाई इन तीनों के साथ पेयर अप कर सकता है, तो टोटल आंसर कितना आ रहा है, two plus three equals to five आना चाहिए यहाँ से आंसर। तो अगर उस हिसाब से देखें तो टू प्लस थ्री फाइव, ठीक है, एक सेकेंड, हाँ तो यहाँ पर जो टू थ्री लिखा था ये किसके लिए लिखा था, ये पहले वाले पॉइंट्स के हिसाब से, लेकिन अगर ये थ्री कॉमा फोर भी ऐड हो जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर ये वैल्यू टू कॉमा थ्री नहीं रहेगी, यहाँ पर ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, three plus four minus of one into two रहेगी ना, अगर थ्री कॉमा फोर को भी ऐड किया तो three plus four minus one into two, seven minus two, five के बराबर आ रहा है और फाइव पॉइंट्स है अभी ये, एक दो तीन चार पाँच इन पॉइंट्स के साथ पेयर अप कर लेगा, तो बिल्कुल सही है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा, मैं उम्मीद करता हूँ कि ये एक्स वाई वाला क्यों रखा है हमने और इसका ट्वाइस क्यों सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। तो यही था इस प्रॉब्लम का एक्सप्लेनेशन पार्ट। अब क्या करते हैं कि जो भी देखा है कि मतलब ये रूल्स होने चाहिए और ये कोऑर्डिनेट्स बना के करना है, तो इसको अब कोड करके देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो coding पार्ट पर अब मूव करते हैं हम लोग, तो चलिए अब इसको कोड करते हैं हम लोग, ठीक है। तो अब इसको कोड करते हैं, तो इसको कोड करने के लिए हमको ये तीन ऐसे ये फ्रीक्वेंसी में बनाने पड़ेंगे, तो उनको बना लेते हैं एक एक करके। तो अनऑर्डर्ड मैप ऑफ क्या चाहिए हमको, इंटीजर कॉमा इंटीजर, पहला मैप वन बना देते हैं, और ये किसको स्टोर करेगा, ये एक्स कोऑर्डिनेट्स को स्टोर कर रहा है। यहाँ पर जैसे कि देखें एक एक्स कोऑर्डिनेट के लिए एक वाई और एक्स वाई तीन के लिए चाहिए था ना, तो पहला वाला जो है एक्स के लिए बना रहे हैं हम लोग, तो ये एक्स कोऑर्डिनेट है, ठीक है।
ये कॉपी कर लेते हैं एग्जैक्टली सेम दूसरा वाला बनेगा, बस ये वाई कोऑर्डिनेट के लिए होगा और इसको नाम मैप टू दे देते हैं, ठीक है। ठीक है, अब ऐसा ही एक और चाहिए हमको, इसका नाम मैप थ्री दे देते हैं और ये एक्स वाई कोऑर्डिनेट के लिए होगा, ठीक है। प्लस यहाँ पर एक चेंज रहेगा, यहाँ पर इंटीजर नहीं, यहाँ पर हम लोग स्ट्रिंग रख रहे हैं, ठीक है। स्ट्रिंग क्यों, वो भी देख लेते हैं। अगर हमको ये जो मैप बनाना है ये ऐसा कुछ बनाना है इंटीजर कॉमा समथिंग, तो ये तो बहुत आसान है, इधर हमने एक एलिमेंट रखा, ठीक है। लेकिन जो तीसरा वाला पार्ट है ना, इसमें एक्स वाई मतलब हम लोग दो चीज़ स्टोर कर रहे हैं, यहाँ पर इंटीजर कॉमा इंटीजर ऐसा स्टोर कर रहे हैं, उसके साथ कुछ स्टोर कर रहे हैं। तो अगर हम लोग ऐसा कुछ चाहते हैं तो ये इसके लिए जो ये हैश फंक्शन है वो डिफाइन नहीं है, कुछ कस्टम हो गया, मतलब ये कुछ pair of integer comma integer हो गया अगर C++ के टर्म्स में बोले तो, तो ऐसा कुछ लिख सकते हैं, pair of integer comma integer, या खुद का कुछ क्लास बना के कर रहे हैं तब ऐसा स्टोर कर सकते हैं। तो अगर हमने हमको ऐसा मैप चाहिए ना, तो उसके लिए हमको क्या लिखना पड़ेगा, खुद का कस्टम हैश फंक्शन लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो वो फालतू में टाइम क्यों उधर बर्बाद करें, उससे अच्छा क्या कर सकते हैं, हमको क्या चाहिए कि एक्स कॉमा वाई कोई वैल्यू ऐसे स्टोर करना है ना, तो हम लोग एक्स कॉमा वाई को कुछ ऐसा स्टोर कर सकते हैं, स्ट्रिंग के फॉर्म में स्टोर कर देते हैं, x star x hash y, x star y, x at the rate y के सब स्ट्रिंग बना के फॉर्म कर देते हैं। तो ये क्या बन जाएगा, स्ट्रिंग कॉमा इंटीजर बन जाएगा। और इसके लिए तो आराम से हैश फंक्शन दिया हुआ ही है पहले से, आसानी से काम हो जाएगा। तो इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देते हैं। तो हम लोग इसको सिंपल एक्स वाई स्ट्रिंग में कन्वर्ट करके यूज़ कर लेंगे। तो अपना खुद का हैश फंक्शन लिखने का क्यों बार फालतू में करना, तो ऐसा कर लेंगे हम लोग चलिए, ठीक है। ये करने वाले हैं हम लोग। तो इसके लिए हमने इसको स्ट्रिंग बनाया है। हमको एक अब इसका क्या चाहिए, एक आंसर वेरिएबल चाहिए, ठीक है। तो एक वेरिएबल आंसर बना लेते हैं, integer answer equals to zero. अब एक एक करके मूव करते हैं अंदर, for integer i equals to zero, i is less than x dot size, okay, plus plus i, ठीक है। अब हमारा जो क्या पता है हमको कि हमारा ये एक्स एरे करके और वाई एरे करके दो दे के रखा है स्टार्टिंग में ही हमको, ये एक्स एरे वाई, हमारा पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट एक्स में है, वाई कोऑर्डिनेट वाई में है, तो वो दोनों निकाल लेते हैं। तो integer x equals to x of y, x coordinate, integer y equals to क्या हो जाएगा, वाई ऑफ वाई, ठीक है। अब जो स्ट्रिंग बनाना था वो बना लेते हैं हम लोग, तो एक स्ट्रिंग बना लेते हैं, string x y, x y करके जो स्ट्रिंग बनेगा वो क्या बनेगा, ये to string of x, x को स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देते हैं, plus to string of y, y में कन्वर्ट कर देते हैं, हमारा ये स्ट्रिंग बन गया, ठीक है। अब उसके बाद क्या कर रहे थे हम लोग, देखते हैं, एक करके पॉइंट्स के ऊपर मूव कर रहे थे, ठीक है। एक एक करके पॉइंट में मूव किए, एक्स कोऑर्डिनेट चेक किए कितना एक्स कोऑर्डिनेट है, और वो जितने उस मतलब इस पॉइंट पे आए, इसका एक्स कोऑर्डिनेट चेक किए कितना है, मैप एक्स कोऑर्डिनेट वाले मैप में देखे इस एक्स कोऑर्डिनेट में कितना आंसर है, अगर टू है तो हम लोग टू ऐड कर रहे हैं, थ्री है तो थ्री ऐड कर, जो भी आंसर है उतना हम लोग ऐड कर रहे हैं। तो क्या कर लेते हैं हम लोग, आंसर में कितना ऐड करेंगे, answer plus equals to एक्स कोऑर्डिनेट वाले में गए और जो भी हमारा एक्स कोऑर्डिनेट है उतना आंसर ऐड कर लिया, ठीक है। सिमिलरली वाई कोऑर्डिनेट वाले में गए, जो भी हमारा वाई कोऑर्डिनेट है के आगे जितनी भी फ्रीक्वेंसी है वो हमने ऐड कर लिया हमारे में। जैसे इस केस में वाई वन है हमारा, वाई वन के आगे सॉरी फोर है तो फोर के आगे कितना है फोर, तो ऐड कर लिया फोर। तो वही कर लेते हैं, वाई कोऑर्डिनेट वाला मैप टू है, मैप टू के आगे हमारा वाई कोऑर्डिनेट वाई है, ऐड कर लो, ठीक है। उसके बाद क्या बोला था, यहाँ पर जो भी वैल्यू है उतनी हमको माइनस करनी है, राइट। हम लोग माइनस टू इंटू वन कर रहे थे यहाँ पर, ठीक। मैंने बताया था रीज़न कि इसको क्यों माइनस कर रहे हैं, ए ए वाले पॉइंट्स को हटाने के लिए। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इधर माइनस कर लेंगे टू इंटू ये जो मैप थ्री के अंदर ऑफ एक्स वाई है इतना हम लोग माइनस कर लेंगे, ठीक है। हो गया हमारा काम। अब अब क्या करना है कि ये देखिए, जब मैं थ्री कॉमा फोर पर था ना तो मैं क्या देख रहा था कि अब तक थ्री फोर वाले कितने पॉइंट्स हैं, मतलब जिनका कोऑर्डिनेट फोर है कितने कितने पॉइंट है। तो मैंने देखा तीन पॉइंट है, two comma four, four comma four, five comma four and seven comma four, ठीक है। और जब मैं इस पॉइंट के बाद इस पॉइंट पर चला जाऊँगा ना तो अब थ्री कोऑर्डिनेट ये सॉरी मतलब ये थ्री कोऑर्डिनेट वाले कितने पॉइंट है, ये थ्री कॉमा एट है, थ्री कॉमा सेवन, दो पॉइंट है, प्लस एक ये नया पॉइंट। अब मैं इस वाले को भी मैंने काम कर दिया ना, एक बार देख लिया तो एक नया पॉइंट ये भी ऐड हो जाएगा। तो हमको क्या करना है, जब इस पॉइंट का काम हो जाए तो ये थ्री कोऑर्डिनेट है, इसका कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स वाला थ्री है, तो थ्री के आगे जो भी फ्रीक्वेंसी है उसमें प्लस वन कर दो, मतलब यहाँ पर अगर पहले से थ्री था तो फोर कर दो। अब ये फोर कोऑर्डिनेट के आगे जाएगा, जो भी पहले से फ्रीक्वेंसी है उसमें प्लस वन कर देगा फाइव, ठीक है। सिमिलरली ये x comma y three comma four की जितनी भी यहाँ पे फ्रीक्वेंसी है पहले उसमें प्लस वन कर देगा टू, वही काम कर देते हैं हम लोग। जब हमारा काम हो जाएगा तो हम लोग क्या कर देंगे, मैप वन ऑफ एक्स की वैल्यू बढ़ा देंगे, similarly plus plus map two of y की वैल्यू बढ़ा देंगे, similarly plus plus map three of ये जो भी एक्स वाई है इसकी वैल्यू बढ़ा देंगे, ठीक है। ये जब काम हो जाएगा हमारा, फिर क्या करेंगे हम लोग, ये हो गया फाइनली हम लोग जो भी हमारा आंसर है तो रिटर्न कर देंगे, रिटर्न आंसर, ठीक है। तो काम हो जाएगा। तो यही था इस प्रॉब्लम के लिए। अब इसको सबमिट करके देखते हैं कोड को, ठीक है, और सबमिट करते हैं। सबमिट हो गया ये, तो ये सही से काम कर रहा है। तो ये था इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम के लिए, ठीक है।